तो प्यारे बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे DOE की तरफ से प्रोवाइट किये गए Mission Mathematics Class 10, Question of the Day की वर्क सीट को जो की 3-2-2023 डेट के लिए है इससे पहले की सभी वर्क सीट अपलोड है, कोमेंट में लिंक पेस्ट है देख सकते हो और चार तारीक के एक असस्मेंट है, वो भी जश्ट अपलोड करेंगा, उसके बाद प्रैक्टिस पेपर दूँगा, सॉल्ब करके, वो भी सॉल्ब करना है तो Question को इस्टार्ट करते है A medicine capsule is in the shape of a cylinder with two hemispheres stuck at each of its ends The length of the entire capsule is 14 mm and the diameter of the hemispheres is 5 mm Find the surface area of the capsule एक दवाई का capsule बेलन के आकार का है, जिसके दोनों किनारों पर अर्धगोले है कैपसूल की खुल लंबाई 14 mm तथा अर्धगोले का व्यास 5 mm है कैपसूल का प्रिष्टिय शेदफल ग्याथ कीजिए ठीक है, तो जैसे कि आप देख रहे हो, टोटल ये 14 mm है ठीक है, और ये टोटल व्यास हुआ, ये भी सेमों का 5 है तो यहाँ पर आधा बता रहे हैं, आधा 5 by 2 यानि 5 बटे 2 मतलब कि धाई है ये ध्यान में रखना radius R हो जाएगी, ठीक है, तो solution देखो इसका तो ध्यान से देखो, डाइग्राम समझ गे और सबसे पहले बेलन की लंबाई निकालेंगे क्योंकि टोटल पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक 14 है, ठीक है तो देखो ध्यान से जब यह इतना 5 है, तो आधा, इसकी तरजा आधी होगी, ध्यान से देखो, अर्ध गोले की, ये आधी होगी, तो 5 बटे 2 मतलब कि धाई हो गया ठीक है, आप समझो ध्यान से, ये धाई इधर भी है, धाई इधर भी है, दोनों तरफ धाई धाई है, 2.5 ठीक है, तो बेलन की लंबाई निकालेंगे, यानि लेंथ ओफ सिलेंडर, तो टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक है कितना, 14 और दोनों तरफ 2.5 यह भी है, 2.5 यह प्लस करके, 14 मेंसे घटाएंगे, तो बीच का इतना बेलन हमें मिल जाएगा, ठीक है, ये चित ध्यान में रखना, फिर से देख लो, ये बीच का बेलन है, हमें इसकी लंबाई चाहिए, लंबाई मतलब उचाई हो जाएगी, तो दोनों तरफ, धाई यह है, धाई यह है, गोले में तरजाई उसकी उचाई होती है, तो धाई धाई जोड के, 14 मेंसे घटाएंगे, ठीक है, आगे देखो, तो बेलन की, लंबाई यह नहीं उचाई आ गई, 9, ठीक है, 14, और यह हो जाएगा, धाई धाई 5, 14 मेंसे 5 घटाओ, 9 आ जाएगा, तो ये टोटल ब्यास है हमें, जो दोनों तरफ, अर्ध गोले बन रहे हैं, उसकी तरजाँ चाहिए, तो अर्ध तरजा आर बराबर, डी बाई 2, तो पांच बटे दो, ब्यास पांच है, पांच बटे दो, ढाई आ गया यह थी, ठीक है, अब समझो ध्यान से, पूरे केपसूल का, पृष्टिय सेत पर हमको निकालना है पूरे का तीसमें एक बेलन है और दो अर्ध गोले हैं दो हैं और एक तरफ बीच में क्या मिल रहा हमको बेलन ठीक है तो हिंदिम लिखना capsule का प्रिष्टिय शेथफल बराबर बेलन का प्रिष्टिय शेथफल प्लस दो अर्थ गोले का प्रिष्टिय शेथफल ठीक इसी प्रकार इंग्लिस वाले लिखेंगे surface area of capsule cso of cylinder plus two cso of hemisphere ठीक है ध्यान रखना दो अर्थ गोले हैं और एक जोड़ना है तो capsule का प्रिष्टिय शेथफल आ जाएगा ठीक है तो बेलन का प्रिष्टिय शेथफल यानि cso of cylinder formula two pi r h दो पे दो अर्थ गोले का प्रिष्टिय शेथफल यानि cso of hemisphere two pi r square होता है तो two pi r common कर लिया है इसमें से h बचा इसमें two pi r square है तो two pi r निकल जाएगा एक r बचेगा और आगे दो है दो r हो जाएगे निए two r आ गया ठीक है इसकी value put कर दो two पे two pi कमान 22 बटे 7 r पर 2.5 ठीक है bracket में h 9 है 2 गुणे r 2.5 solve करो तो 2 22 बटे 7 2.5 सेम लिखा गया 2.5 को 2 से गुणा करेंगे तो आ जाएगा पांच और पांच में 9 जोड़ोगे कितना आ जाएगा 14 साथ से कट करो साथ एकम साथ सादुना 14 बचा क्या 2 22 दो समलो 5 और 2 यहां दो आगया नीचे साथ कट चुका है ठीक है गुणा कर लो आ जाएगा 220 mm2 ठीक है यह आपका अंसर हो जाएगा ठीक है तो हिंदी वाले स्टुडेंट हिंदी की लाइन इंग्लिस वाले इंग्लिस की लाइन लिखेंगे ठीक है टोटल इतना ही था कहीं पर डाउट है तो कोमेंट कर सकते हो मिलते हैं इंग्लिस वीडियो में थैंक्यो फॉर वाचिंग इस वीडियो और टेक है